Hey guys, welcome back in YouTube channel Niku Choudhary vlogs में हूं नताशा। बात करने जा रहे हैं हम armaan malik के घर में जो घमासान चल रही है, या ये कहें कि भाई गंदगी चल रही है। मैं आज की वीडियो देखने के बाद में अभी कुछ 10-15 मिनट पहले Saroj ने एक वीडियो डाली, उसे देखने के बाद मैं ये कहती हूँ कि Saroj ने सारी हदें पार कर दी, सारी हदें पार कर दी, धमकियों पे धमकी दिए जा रही है और बोलती है मुझे धमकियाँ मिल रही है। इस वीडियो में डिटेल में बात करें। पहली तो बात यह है, मैं इस फैमिली में किसी के साथ में भी फ़िलहाल नहीं हूँ, ना तो मुझे किसी के लिए अच्छा लग रहा है ना किसी के लिए बुरा लग रहा है। बस इतना दिखाई दे रहा है कि यूट्यूब पर गंदगी की लेवल जो है वो पार किया जा रहा है और बहुत ज़्यादा अति हो गई। मतलब Saroj को मुझे समझ में नहीं आता कि अब दोनों ही पक्ष, यहाँ से सुनीता भी बोल चुकी है कि बस बहुत हो गया, अब चुप हो जाओ, ठीक है, मैं मर जाऊँगी, ये सब चीज़ें बोल चुकी है, पर इस औरत को चैन नहीं है। Saroj लगातार कमेंट करे जा रही है, लगातार उल्टा सीधा बोले जा रही है। सपना ने भी बोला कि अब नाम मत लेना ये सब चीज़ें, तो इसको भी मैडम ने आज बोल दिया मैं दूंगी, क्या करेगी मेरी आके क्या कर लेगी। मतलब तुम दूसरों को प्रवोक कर रहे हो और फिर तुम बोलते हो कि मुझे धमकियां मिल रही है। अब मैडम के पास में यानी कि Saroj के पास एक फ़ोन आया जिसमें कुछ लेडी को कुछ बोल रही थी जिसकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही थी, लेकिन जहाँ तक चीज़ समझ में आई वो सिर्फ ये समझाना चाह रही थी कि यूट्यूब पर ये गंदगी मत करो। क्या गलत उसने कहा? कुछ भी नहीं। आपके परिवार ने यूट्यूब पर गंदगी मचाई हुई है भाई। इतने कोई इतने अपर लेवल का इतने अंदर घुस के या फिर ये कहे कि इतनी पर्सनली कैरेक्टर पर उंगलियां कोई परिवार वाला नहीं उठाता। आपको परिवार नहीं कहा जाएगा, आपको एक कचभेड़ कहा जाएगा जो लड़ रहे हैं इतनी बुरी तरीके से, एक दूसरे के कैरेक्टर को नहीं छोड़ रहे हैं, एक दूसरे के बच्चे को नहीं छोड़ रहे हैं। और ये शुरुआत आपकी यहाँ से नहीं है, ये तो बहुत पहले से हो चुकी है। कालू भैया को आप कभी नहीं रोकते थे जब वो अपनी बहनों को गलत बोलता था। आज आपको बड़ा परेशानी होगी, उनकी बहनों ने बोला तो तुमने उनको फ़ोन कर दिया। तुम्हारा पंगा कालू के साथ था, लेकिन तुम कालू की बुराई करती हुई नजर नहीं आती, बाकी सबकी बुराई करती हो। क्यों? सुनीता ने जो बोला वो बोल के छोड़ दिया, लेकिन तुमने कौन सी कसर छोड़ी? तुम किसी औरत को बोलती हो पाँच सौ पाँच सौ रुपये में जाती थी, तो उस औरत के फैमिली पे क्या असर पड़ेगा? ये, ये वर्ड कितने गंदे हैं कि पाँच सौ पाँच सौ रुपये में जाती थी। मतलब कुछ समझ में आ रहा है तुम्हें कि तुम क्या कर रही हो क्या नहीं कर रही हो? जिस लेडी का आज फ़ोन आया, इस बंदी ने उस लेडी का नंबर लीक किया है। ये लीगली गलत है, आप किसी का ऐसे नंबर लीक नहीं कर सकते। अगर आपको किसी की धमकी आ रही है या कुछ आ रही है, सोशल मीडिया यहाँ पे कोई जज कोई पुलिस नहीं बैठे हुए हैं, पुलिस में जाके रिपोर्ट लिखवाइए कि आपको ऐसी धमकी आ रही है, पुलिस को नंबर दीजिए। आपको कोई हक नहीं बैठता कि आप नंबर लीक करें किसी का इस तरीके से। इस तरीके से तो हज़ारों फ्रॉड कॉल आते हैं, किसी के पास हज़ारों कॉल आते हैं, तो यानी कि लोग बैठे यहाँ दूसरों के नंबर ही बांटते रहे। अब जिसका नंबर आपने बांटा है, क्या आप तो वो लड़की है, औरत है, क्या है, उस पर कितने फ़ोन आएंगे, किस तरीके के फ़ोन आएंगे, किस तरीके के लोग उसे फ़ोन करेंगे। आपने ज़रा सा भी नहीं सोचा कि आप क्या कर रही है कि किसी लड़की का नंबर इस तरीके से डाल रही है या दिखा रही है सिर्फ किस लिए, अपने आप को सही साबित करने के लिए। और ये इस तरीके के फ़ोन आना और धमकियाँ आना, ये इनके पास कुछ नया नहीं है। इससे पहले कुलदीप ने भी, अब मुझे समझ में नहीं आ रहा है नाटक कहें कि या सच्चाई कहें, इससे पहले सेम चीज़ें कुलदीप भी कर चुके हैं कि मैं नंबर डाल दूंगा, मुझे धमकी दी जा रही है। सारी धमकियाँ तुमको ही क्यों मिलती है? सपना का नंबर भी पब्लिक के पास में है। सपना को कभी इस तरीके की धमकी क्यों नहीं आती? सपना क्यों नहीं कहती है कि मुझे धमकी आ रही है? तुम्हें ही क्यों धमकी आती है? उस लड़की ने अगर ये बात कही कि सोशल मीडिया पे गंदगी डालना बंद करो तो सही बोला है। फिलहाल सारी पब्लिक यही कह रही है और नहीं देखना चाह रहे हैं यार ये गंदगी। किसी को कोई इंटरेस्ट नहीं है तुम्हारे घर की औरतें, तुम्हारे घर की लड़कियां क्या करती है क्या नहीं करती है। तुम अगर सोशल मीडिया पर हो तो गंदगी फैलाना बंद करो। और तुम सबसे ज़्यादा धमकी दे रही हो। मैं आप देख सकते हैं कि Saroj के शुरू से, जब से इनकी लड़ाई शुरू हुई है अब तक के, इतना ही नहीं पहले भी जब इसने अब ये क्लेम लगा दिया कि भाई मुझसे तो armaan malik वीडियो बनवाया करता था, ठीक है, लेकिन जब तो आप बड़े कूद कूद के उनके सपोर्ट में वीडियो बनाती तो उल्टा सीधा बोलती थी। आपने कभी कुलदीप को नहीं रोका क्योंकि वो कुलदीप उस वक्त अपनी बहनों को गलत बोल रहा था तो आपके लिए सही था। जब भी एक बार नहीं बोला, जब तन्वी के बारे में गलत गलत बोला था, क्या आप एक बार भी स्टैंड ली थी उस वक्त में कि नहीं लड़की के बारे में ऐसा ना बोलो? कुलदीप ने भी सपना की जो धज्जियां उड़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। कुलदीप को भी हम यहाँ से ही नहीं कहते, उसने भी अपनी बहनों की धज्जियां उड़ाने की कोई कसर नहीं छोड़ी। फिर भी उसकी बहन बहुत ज़्यादा चुप रही, बहुत ज़्यादा चुप रही। लेकिन यार आप लोगों ने अब हद कर दी है, इस फैमिली ने बिल्कुल ही हद कर दी। इतनी बेशर्मी उतार के रखी है कि एक दूसरे की ना तो इज्जत की परवाह है ना किसी चीज़ की परवाह है। समझ में नहीं आता, ये तो ऐसे लड़ रही है जैसे अखाड़े में लड़ रही हूँ। कुलदीप तुम्हारे साथ मारपीट करता था या शराब पी के आता था या कुछ करता था तो वो armaan malik और उस और लोग ही थे जो उसको बार बार रिहैब में भिजवा देते थे। कभी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ा, हमेशा तुम्हारा साथ दिया है, लेकिन तुम सब भूल गए हो, सब भूल गए हो। इतनी धज्जियाँ शायद किसी ने आज तक किसी की नहीं उड़ाई होगी जितने तुमने उड़ाई है। और जो लोग इनको सपोर्ट कर रहे हैं उनको मैं एक बात कहना चाहूँगी कि ये सिंपैथी पहले जो गेन कर रही थी वो चीज़ सही थी, कुलदीप का मामला जब तक सही आ रहा था वो चीज़ सही थी, लेकिन अभी इस फैमिली में कोई भी सही नहीं जा रहा है। कोई क्यों इस परिवार ने कुछ लेवल ही नहीं छोड़ा है सही। एक armaan malik ने कुछ टाइम पहले एक डायलॉग मारा था कि मेरी सबसे बड़ी गलती है कि मैंने इनको व्लॉगिंग शुरू करवा दी। वही चीज़ें आज चीज़ भारी पड़ रही है। सच कहते हैं अगर परिवार में एक से ज़्यादा Vloger हो ना तो इस तरीके की ही धज्जियाँ उड़ती है। मैंने आज तक देखा है जितने भी व्लॉगिंग करते हैं ना लोग सोचते हैं कि भाई हम कमा रहे हैं तो हमारी फैमिली वाले भी कमाना शुरू कर दे, लेकिन वो उनकी सबसे बड़ी गलती होती है। जहाँ एक से ज़्यादा Vloger होंगे वहाँ इसी तरीके के लड़ाई झगड़े बात बात पे। यार ये कोई अखाड़ा नहीं है। मैं आपसे फिर भी कहना चाहूँगी, सबसे पहले तो जो नंबर आपने उस लड़की का डाला है उसको हाइड कीजिए। दूसरी आप लोग ये जो गंदगी वाली वीडियो, एक दूसरे के कैरेक्टर पे उंगली उठाने वाली वीडियो, एक दूसरे को धमकी वाली वीडियो डाल रहे हैं, इनको बंद कीजिए। नॉर्मल व्लॉग डालिएगा, इंसानों की तरह व्लॉग डालिएगा। ये ये जाहिल पला ना करे। ऐसे Vloger को देख के ही ऐसा लगता है कि व्लॉगिंग तो बंद हो ही जानी चाहिए, यूट्यूब ही बंद होनी चाहिए।
ऐसी हरकतें बंद कर दी, बिल्कुल भी शोभा नहीं दे रही है। एक परिवार को, जिसके परिवार में लड़कियां हों, बच्चे हों, ये चीज़ें शोभा नहीं देती हैं। तो चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्या आपको ये गंदगी जो armaan malik की फैमिली इस वक्त एक दूसरे के खिलाफ कर रही है सही है या गलत, वो सच बोल रही हैं झूठ, लेकिन जो गंदगी यूट्यूब पर वो लोग फैला रहे हैं यह आपको कहाँ तक जायज़ लगती है और कहाँ तक सही लगती है।